हेलो एवरीवन, आज मैं आ गई हूँ आपके पास एक और अपनी वीडियो लेकर और बने रहिए मेरे साथ एंड तक। तो देखिए, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए आई मेकअप की वीडियो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैंने अपनी जो ये आई मेकअप की जो डमी है वो क्लीन कर ली है। जैसे हम मेकअप करते हैं तो अपना फेस क्लीन करते हैं, उसी टाइप से मैंने ये <laughs> डमी भी क्लीन कर ली है। तो जो इसका जो ऑयल था उसी से मैंने क्लीन किया है इसको। तो दीदी, सबसे पहले सब मैंने जो आईब्रो होती है उन्हें फिल कर लिया है। इसके लिए मैंने ब्राउन और ब्लैक मिक्स करके लिया है। तो जो आईब्रो शेप है उसे हम दे देंगे, इसकी जैसी होगी मान लो डमी की। तो ये ये भी मैंने अब दी है, इनकी आईब्रो बल्कि नहीं है। उसके बाद देखिए मैंने वाइट फाउंडेशन यूज़ किया है। और वाइट मैंने क्यों यूज़ किया है ये भी मैं बता दूँ, क्योंकि मेरे पास जो पैलेट है उसमें वाइट नहीं है, मतलब फेयर ज़्यादा इतना इनके बराबर भी कलर फेयर नहीं है। मेरी तो क्लाइंट देखो कितनी कलर फेयर है इनका, इसलिए मैंने इनको वाइट यूज़ किया है। और वाइट पे जो हमारे कलर होते हैं वो काफ़ी खिल के आते हैं। अब मैंने यहाँ पे फिंगर का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि जो ये हमारी जो डमी है सिलिकॉन डमी है, ब्रश से इतना अच्छा यूज़ नहीं हो पाता और ऊपर से फिर ठंड भी है। तो देखिए मैंने इस पर वाइट फाउंडेशन किया है और मैंने यहाँ पे लिया है मीडियम ब्राउन कलर, जो अपनी ट्रांजिशन लाइन होती है। ट्रांजिशन लाइन क्या होती है मैं पहले अपनी वीडियो में बता चुकी हूँ। और इसके बाद मैंने लिया है क्रीज के लिए थोड़ा सा डार्क लिया है। तो हाँ, ये मैं बता दूँ कि मैं यहाँ पे करने जा रही हूँ हेलो आई मेकअप। और आपकी लैंग्वेज में हेलो आई मेकअप का क्या मीनिंग है ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो जो मैं समझती हूँ मैं वो टाइप से कर रही हूँ। हम्म, तो हेलो आइज़ में क्या होता है कि जो हमारी आईलिड होती है उसमें हम एक हाफ सर्कल देते हैं, जिसमें हम कोई भी शिमरी कलर भर सकते हैं, गोल्ड गोल्डन भर सकते हैं, वाइट सिल्वर भर सकते हैं, उसे कहते हैं। अगर आप किसे समझते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर कर बताना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जो हमारे इनर आउटर होते हैं, हम दोनों साइड मैंने यहाँ पे डार्क ब्राउन लिया है। अब डार्क ब्राउन मैंने इसे कैसे बनाया है ये भी आप देखिए कि मैंने ब्राउन में, डार्क ब्राउन में थोड़ा सा मैंने ब्लैक मिक्स कर दिया, उससे वो डार्क हो गया है। और ये कल जो हमारा आई मेकअप है ब्राउन कलर, ये आप किसी भी ड्रेस के साथ ले सकते हैं। और ये मेकअप आप डे में नाइट में दोनों में ही चलता है।
ठीक है? तो ये बात इसमें बहुत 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 मैन है जो मैंने आपको बताई है। और और मेरी वीडियो कैसे लगती है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, जो मैं आई मेकअप आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि ये आपको कैसा लगा। तो देखिए, जो इनर आउटर में उसमें हम ब्राउन किया है मैंने ब्लैक मिक्स करके, डार्क करके, क्योंकि हम जब हम डार्क करेंगे जो हमारा गोल्डन होगा वो हमारा कलर उभर के आएगा। ठीक है? तो देखिए, हमें उसी में एक बीच में गोल शेप देनी है, हाफ सर्कल बनाना है। तो ये देखिए, मैंने इसके लिए कोई भी और फाउंडेशन यूज़ नहीं किया है, उसी में ही मैंने सर्कल बनाया है। तो देखिए, अब मैं दोनों आइज़ पे इसलिए दिखा रही हूँ ताकि कलर हमारे दोनों आइज़ पर बराबर होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए, ना कि ज़्यादा कम नहीं होने चाहिए। कहीं पे कम है कहीं पे ज़्यादा है, ऐसा भी नहीं होने चाहिए। और कलर हम कलर करने में जब आप, आप कोई भी मेकअप कर रहे हो मतलब, तो कलर हमारे ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। स्किन में कलर एकदम मच हो जाए, उभरे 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 ना लगे। हम्म ओके। तो देखिए, यहाँ पे मैंने जो अपना हाफ सर्कल था वो कर लिया है, है? और इसके लिए पहले मैंने इसी किट से जो मेरे पास हुड्डा की है, ये भी ओरिजिनल हुड्डा नहीं है, ज़रा सुन लीजिएगा, ये ओरिजिनल नहीं है, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। पर कलर इसके बहुत अच्छे हैं, हुड्डा के नाम से ही है। अभी कौन से ऐप से मंगाई थी मुझे ये भी नहीं याद, जब मैं एकेडमी में थी तभी मैंने मंगाई थी। तो इसमें मैंने इसमें गोल्डन और थोड़ा सा येलो लेके भर दिया है, ताकि मैं जिस पे बाद बाद में जो गोल्डन भरूँ वो अच्छा सा दिखे। हम्म, तो ये अभी देखिए, अभी ये उभर नहीं रहा, उसके बाद मैं इसमें बाद में करूँगी। तो यहाँ पे देखिए, मैंने जो मेरा हाफ सर्कल था हेलो का, वो मैंने इसमें कलर कर दिया है गोल्डन और येलो मिक्स करके। तो देखिए, जैसे मैंने कहा कि ब्लेंडिंग अच्छी होनी चाहिए, इस बात का हमें ख़ास ख़ास ख्याल रखना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये कर दिया। अब देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ जो मैं गोल्डन ले रही हूँ ब्रश पे, तो प्लीज़ ध्यान से देखिएगा, इसमें समझ में ना आए तो बार-बार देखिएगा। तो ये मैंने पूरा इसलिए लिया है ताकि आपको ढंग से समझ में आ सके कि वो छोटी सी इसमें होते हैं। तो ये देखिए, और ये मैं ब्रश से लेके जो मेरे पास में इसकी कैप रखी हुई है, तो वह जो एक्स्ट्रा है वो उसको मैं झाड़ दे रही हूँ। डस्ट है जो हमारा जो एक्स्ट्रा गोल्डन का और ऐसा अगर ओरिजिनल मेकअप में करूँगी तो भी मैं ऐसे, यही मेरा तरीका करने का ये ही रहेगा, अलग नहीं होगा। तो देखिए, इसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा जो नीचे आइज़ के नीचे जो गिर जाता है, उसको मैंने क्लीन कर दिया है, जैसे हम फेस पर क्लीन करते हैं। और देखिए, जो हमारी आईब्रोज़ के नीचे होती हैं, उसको भी मैंने यहाँ पर सिल्वर दिया है, ये क्योंकि हमें उसको हाईलाइट करके दिखाना है, ठीक है? ओके। और यहाँ पे देखिए मैंने जो लाइनर लिया है वो लैक्मे का लिया है। आप कोई भी लगा सकते हैं, जेल लाइनर लगा सकते हैं, कोई भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे लैक्मे का लाइनर लिया है और विंग लाइनर लगाया है मैंने यहाँ पे। विंग लाइनर लगाने का भी एक तरीका होता है, वो मैं आपको अलग से बताऊंगी। तो ये मैंने, मुझे आता है तो मैंने डायरेक्ट लगा दिया, बट आप अगर आप शुरुआत करोगे तो लाइनर का तरीका अलग होता है। और यहाँ पे देखिए मैंने इसको काजल लगा दिया है और फिर ब्राउन शेड लेके मैंने उसे मर्ज कर दिया है, मिक्स करके ब्लेंडिंग कर दिया है। और कैसा लगा मेरा आई मेकअप मुझे ज़रूर बताना। आई लगा दिया मैंने।